आजादी का अम्रित महोचव आजादी का सफर आकाश्वानी समाचार के संग एक राश्ट्र का उदै भारत का गौरवशाली स्वतंतुरता संग्राम आधोनिक विश्व में घटित महानतम संघर्शों में से एक है और आकाश्वानी समाचार इस स्वतंतुरतां दोलन के एक जलक आप तक पहुचा रहा है हर रोज 1914 में आज के ही दिन यानी चार अप्रेल को जापान का जहाज कोमागाता मारू होंग कॉंग से कैनेडा के ब्रिटिश कोलंबिया में वैंकुवर पहुचा कोमागाता मारू की घटना एक दुखद और निंदनीय घटना के रूप में याद की जाती है कॉंगाता मारू में ब्रिटिश इंडिया के पंजाब प्रांच से 376 या 30 सावार थे 23 मई 1914 को वैंकुवर पहुचने पर उन्हें 1910 के प्रवासी चानून के तहत कैनेडा में प्रवेश देने से इंकार कर दिया गया भारतिय यात्रियों को 23 जुलाई से अपनी वापसी यात्रा शुरू करने के लिए बाध्य किया गया भारतिय यात्रियों को लेकर जहाज 29 सितंबर 1914 को कलकत्ता के निकट बजबज पहुचा लेकिन कलकत्ता में भी ब्रिटिश प्रशासन ने उन्हें उतरने नहीं दिया बंदरगाह में पहुचने पर एक ब्रिटिश गनबोट ने कोमा गाता मारू को रोक लिया और यात्रियों को अपने पहरे में ले लिया ब्रिटिश सरकार ने देखा कि कोमा गाता मारू में सवार लोग राजनाईतिक आंदोलनकारी भी थे ब्रिटिश सरकार को लगा कि राष्टवादी इस घटना का इस्तेमाल लोगों में देशभक्ती की भावना जगाने के लिए कर सकते हैं बाबा गुर्दित सिंग जिन्होंने जहाज किराई पर लिया था वो कलकत्ता में उतर कर गवर्नर से मिलना चाहते थे और गुरू ग्रंथ साहिब को हावडा के गुर्द्वारे तक ले जाना चाहते थे इसे लेकर पुलीस और उनके बीच तेज बहस हुई अफ़ा पहल गई कि गुर्दित सिंग को गिरफतार कर लिया गया जिसका परिणाम पुलीस और आम लोगों के बीच संघर्ष में हुआ पुलीस ने लगभग 177 राउंड गोलियां चलाई जिसमें 20-26 लोग मारे गए और कई वहां से भागने को मजबूर हो गए अनेक लोगों को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया या उन्हें उनके गाउं भेज कर पहले विश्व युद्ध की अवधी के दोरान नजर बंद रखा गया बरकतुल्ला और तारकनाथ दास जैसे गदर आंदोलन के प्रमुक नेताओं ने अपने आंदोलन में नए लोगों को शामिल करने के लिए इस घटना को आधार बनाया सन 1952 में प्रधान मंतरी जवारलाल नहरू ने कोमा गाता मारू के शहीदों के लिए पश्चिम बंगाल में बजबज के निकट एक स्मारक का उदगाटन किया इन महान शहीदों को कृतक ग्यदेश वासियों का शत शत नमन आज हम स्वतंत्रता सेनानी जैदयाल भटनागर को भी याद कर रही हैं जिनका जन्म 1812 में 4 अप्रेल को भरतपुर राज में हुआ था जो अब राजस्थान में है महराब खान के साथ मिलकर जैदयाल ने 1857 में कोटा के शासक और कोटा में अंग्रेजों के खिलाफ आजादी की पहली लड़ाई का संगठन और नित्रत्व किया उन्होंने ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध काररवाई का संचालन किया वो 15 अक्तूबर को कोटा के एजन्सी हाउस पर हमले के लिए अंदोलनकारियों को प्रेरित करने वालों में शामिल थे कोटा को अधिकार में लेने के बाद जैदयाल और महराब खान ने कई महिनों तक कोटा राज का प्रिशासन समभाला हलाकि मार्च 1858 में आंदोलनकारियों की हार के बाद जैदयाल किसी गुपत स्थान पर चले गए लेकिन एक परिचित ने उन्हें धोखा दिया और बिटिश सरकार तक उनके छिपने की सूचना पहुचा दी 15 अप्रेल 1860 को उन्हें गिरफतार कर लिया गया जैदयाल को मौत की सजा सुनाई गई और 17 सितंबर 1860 को कोटा में एजंसी हाउस के निकट उन्हें भासी दे दी कई इस महान स्वतंतुरता सेनानी को हमारा शत्षत नमन आजादी का सफर आकाश्वानी समाचार के संग्श्रंखला की ये कड़ी यहीं संपन होती है कल फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ